अम्बेटकर नगर जिलावा कारागार में बंद पार्टी कारिकरतों से मिलने आये भीमार में चीफ चंदुशेकर रावन को अकबरपुर तहसील ती राहे पर प्रिशासन ने रोक लिया भारे पलिस्पल के साथ मौझुद अरिकारियों ने रावन को जिल जाने की परमिशन नहीं दी इस दौरा रावन ने प्रिशासन और सत्ता पर जम कर हमला बोला कहा कि अपराधियों को सत्ता का संदुशन प्राप्थ है अचाना कमबेटकर नगर पहुँचे भीमार में चीफ अंगल राजकायम हो चुका है बेसिकली हम लोग आये थे कि बड़ी घटना यहां पर हुई थी रेप की इसमें जब न्याएं नहीं मिला सरकार दौरा प्रसार्शन दौरा तो हमारे लोगों ने कांदोलन किया था और तमाम तीस से ज्यादा नोजवान जो है आज जेल में ह परिवार से मिलने आया था मैं को दुख बाटने आया था और यह मेरा रास्ता पड़े क्योंकि मैं आजमगड जा रहा हूं आजमगड में एक दलित प्रधान की हत्या की गई है इस सरकार में कानून का राज तो समाप्त हो चुका है अप रादियों को सत्ता का संड़क्षन सब्सक्राइब है तो तमाम इनकॉंटर हो बलतकार हो हत्याय हो या कुछ भी हो वह सत्ता के संड़क्षन सब चीज़ चल रही है तो हमारा दाइत्तों बनता है कि सरकार जो जिस जूट में सरकार चल रही है जंता को सच बताया जाए कि यहां आम आदमी स्वक्षिद नहीं ह कि एक सवाल करकार के लोगों से भी कीजिए कि इस नाकाम सरकार को क्या जूरत है जो है जब उन पर सत्ता नहीं समल रही तो क्यों बाई वेकार में कुछ सोब बढ़ा है जनता को गुमरा करके जूट पे धरम और राष्टवाद के नाम पे बेकूप बना के वोट लेने वाले लोग आर रोजगार खतम हो चुगा है एजुकेशन के हालात खराब है जीडीपी का देखे क्या हालात है सरकार उपकुरम बेच बेच के जो है देश चल रहा है तो बिना अजन्डे बिना नीती की सरकार जो है आरसस के जो लोग हैं वो देश को बरबाद करने बतूलें और हमारे जिम्मेदारी के हम देश को बचाएं